भाइयों बहनों नमस्कार, all India anganwadi news channel में आपका स्वागत है। चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिख रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है, फिर साइड में एक नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी बन के आएगी, उस पर जब आप दबाएंगे तो तीन घंटी आपको दिखेंगी, जिनमें सबसे ऊपर आल वाली घंटी आप लोगों को दबा लेनी है।
सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का आज सुबह की सच्ची खबरों में स्वागत है। बहनों, आप सबको अवगत कराना चाहूंगा कि मानदेय में बढ़ोतरी के लिए मुख्यमंत्री जी ने सम्मेलन बुलाया है। अब सम्मेलन के माध्यम से आंगनबाड़ी बहनें और आशा बहनें आपके मानदेय में वृद्धि की जाएगी, जिसको लेकर के बहुत सारे आर्टिकल इस समय प्रकाशित किए गए हैं। कुछ मैसेज भी आए हैं व्हाट्सएप के माध्यम से, जिनमें किन किन मांगों पर सहमति बनी है, मुख्यमंत्री महोदय ने स्वीकार किया है, उन सबको इसमें लिख करके भेजा गया है और बहुत सारे मीडिया जो है उसमें भी इन चीजों को प्रकाशित किया गया है। तो इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया में प्रकाशित होने वाली इन बड़ी खबरों को लेकर मानदेय वृद्धि की जो घोषणाएं हैं, जिसको लेकर के सम्मेलन बुलाया जाएगा, मुख्यमंत्री ने सम्मेलन बुलाने की बात कही है। यह खबर मध्य प्रदेश राज्य की है। इस समय सीडीपीओ, सुपरवाइजर और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता तीनों की तीनों बहनें मिलकर के सामूहिक हड़ताल पर हैं मध्य प्रदेश में, और पिछले तीन दिन से अनिश्चितकालीन हड़ताल उनकी जारी भी है। ऐसे में कुछ लोगों का मानना है हड़ताल को तोड़ने के लिए ये चीजें प्रकाशित की जा रही हैं और मुख्यमंत्री जी सम्मेलन का झूठा दिखावा कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंत्री जी से यूनियन ने जो मुलाकात की है उनके बारे में जान लीजिएगा, और विपक्ष का भी कुछ लोगों का क्या कहना है जो धरने पर अभी भी मौजूद हैं। तो पूरी जानकारी को ध्यानपूर्वक देख करके जाना, पूरा समझ लेना, ताकि आप किसी भी तरह से इन चीजों का शिकार ना हो। तो आज हम आपको पूरी सच्चाई बताते हैं, दोनों पक्षों को आपको दिखाते हैं। यहां पर यह एमपी में न्यूज प्रकाशित की गई है। मुख्यमंत्री ने आंगनबाड़ी और आशा कार्यकर्ता इनका सम्मेलन बुलाया है, वेतन भी बढ़ेगा, प्रमोशन भी मिलेगा, इस तरह से आर्टिकल आया और 18 मार्च को यह भोपाल में कल ही प्रकाशित किया गया है। मध्य प्रदेश आंगनबाड़ी आशा कार्यकर्ता न्यूज। मुख्यमंत्री ने आंगनबाड़ी एवं आशा कार्यकर्ताओं का सम्मेलन बुलाया, वेतन बढ़ेगा, प्रमोशन भी मिलेगा, और इस तरीके से एक ये शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री की फोटो भी लगाई गई। तो मध्य प्रदेश के भोपाल समाचार में एक ये खबर आई, लिखा गया कि मध्य प्रदेश में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सरकार के खिलाफ लगातार प्रदर्शन कर रही हैं, चुनाव नजदीक है और जनता में आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों का जो है इन्फ्लुएंस है, अतः इन्हें नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। इसीलिए मुख्यमंत्री ने आंगनबाड़ी कार्यकर्ता का सम्मेलन बुलाया है। इसमें मानदेय बढ़ाया जाएगा और प्रमोशन की घोषणा भी की जाएगी। नियमितीकरण पर विचार का आश्वासन दिया गया है। तो ये आश्वासन नियमितीकरण का तो झूठा है, ये तो मिलने से रहा, आपको मैं पहले से ही बता दे रहा हूं। बाकी जैसे प्रमोशन की घोषणाएं हो सकती हैं, प्रमोशन तो नियम के मुताबिक होने ही चाहिए।
मानदेय वृद्धि अगर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। और एक बात, पहले से मध्य प्रदेश में आंगनबाड़ी बहनों को मौजूदा समय में जो पैसा मिल रहा है वो दस हजार रुपया मिल रहा है। तो दस हजार रुपया मानदेय अभी जो है मध्य प्रदेश में मिल रहा है। अब आगे मध्य प्रदेश सरकार सम्मेलन के माध्यम से कितना बढ़ाती है इसके बारे में आइए आगे चलते हैं और कुछ इन खबरों में देखते हैं, कहीं से कोई सुराग शायद मिल जाए। इधर बात करते हैं, इसमें और लिखा गया, राजधानी भोपाल में अगले महीने आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका और मिनी कार्यकर्ता इनका महासम्मेलन होगा। इसमें शिवराज सिंह चौहान शामिल होंगे, वे मांगों को लेकर के भी बात कहेंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं ये सब चीजें यहां पर होने वाली हैं। मांगों और महासम्मेलन को लेकर के भारतीय मजदूर संघ के नेतृत्व में विभिन्न संगठनों के पदाधिकारी सीएम से मिले हैं। अब एक बात यहां पर समझ लेना, भारतीय मजदूर संघ के पदाधिकारी मिले हैं और मैदान में ये नहीं है, तो ये जाकर के मिले क्यों हैं? ऐसा जो धरने कर रहे हैं यूनियन वाले, उनका कहना है। धरने पर है बुलंद आवाज नारी शक्ति आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका एकता यूनियन वाले जो हैं, और यहां पर जो मिले हैं जाकर के वो भारतीय मजदूर संघ के लोग मिल लिए, उनका संगठन जाकर के मिल लिया। इसीलिए जो मौजूदा समय में धरने पर है उनका कहना है कि उनके धरने को खत्म करने के लिए विपक्षी यूनियन का ये एक साजिश है और मुख्यमंत्री ये सम्मेलन वम्मेलन जो ये सब बताया जा रहा है ये सब बहकावा है धरना खत्म करने के लिए। अभी हम इसके बारे में भी एक मैसेज आपको दिखाएंगे जो टाइप होकर के हमारे पास सच्चाई स्वरूप भेजा गया है। इधर देखिए इसमें क्या प्रकाशित है, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायता संघ की प्रदेश महामंत्री संगीता श्रीवास्तव, इन्होंने बताया कि अपनी लंबित मांगों को लेकर मुख्यमंत्री से चर्चा की गई है, इसमें सकारात्मक बातें हुई हैं और मुख्यमंत्री ने भी मांगों पर सहमति जताई है। इसके लिए अप्रैल में महासम्मेलन आयोजित किए जाने की बात कही गई है। तो अभी धरना खत्म हो जाए, यही सब यहां पर जो है कूटनीतियां शायद फेंकी जा रही हैं। इन मुद्दों को लेकर के चर्चा हुई। मानदेय में वृद्धि हो या एरियर्स की राशि के साथ दिया जाए, रिटायरमेंट की राशि का आदेश दिया जाए, सुपरवाइजर के पद पर अनुभव और योग्यता के आधार पर पदोन्नति की नीति बनाई जाए। ये यहां पर उनसे जो है मांग चर्चाएं की गई वहां पर इस इन चीजों को लेकर। बाकी एक मैसेज और टहल रहा है जो कि आपको बताएं इसी संबंध में खुशखबरी खुशखबरी का एक ये प्रचार प्रसार आप समझ सकते हैं। राधा बहन है मध्य प्रदेश से, जिन्होंने जानकारी को इस वाली को भी भेजा कि जिला अशोकनगर की सभी कार्यकर्ता और सहायिका मिनी बहनों को सूचित करते हुए बड़ा हर्ष हो रहा है कि कल सत्रह तारीख दिन शुक्रवार को शाम सात बजे भारतीय मजदूर संघ की प्रदेश कार्यकारिणी एवं आंगनबाड़ी संघ की प्रदेश कार्यकारिणी को माननीय मुख्यमंत्री महोदय शिवराज सिंह चौहान जी ने अपने निवास पर आमंत्रित करके बैठक की है, जिसमें माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने हमारी मांगों पर सहमति दे दी है और कहा है कि आप लोग सभी तैयार रहें। पंद्रह से बीस अप्रैल के बीच आपकी महापंचायत बुला करके और घोषणा की जाएगी। बहनों, हमारे छह दिन के आंदोलन का फल प्राप्त हुआ है। आप लोग चिंता ना करें, किसी अन्य संगठन के बहकावे में ना आए। भारतीय मजदूर संघ से संबद्ध आंगनबाड़ी संघ ही हमारा हितैषी संगठन है। और इस तरह से आप देखिए अपने यूनियन का प्रचार प्रसार, वो भी इस समय जब बुलंद आवाज नारी अमला मैदान में है, तमाम सीडीपीओ और सुपरवाइजर यूनियन भी मैदान में है। अब उन सब के धरने को खत्म करने के लिए भारतीय मजदूर संघ मैदान में उतर गया और इस तरीके से बहनों को लेकर के ये आर्टिकल भेजे जा रहे हैं। हमारी वार्ता हो गई, निवास पर जाकर के उन्होंने बुलाया तो बहुत आभार व्यक्त किया। बाकी ये सब चीजें यहां पर निकल निकल के आ रही। और लिखा कि कल की माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी के साथ चर्चा में निम्न मांगे स्वीकार की गई हैं। अब देखो इनके अकॉर्डिंग, भारतीय मजदूर संघ की इस मीटिंग के अकॉर्डिंग क्या क्या मांगे स्वीकार की गई वो यहां पर देख लीजिएगा। उन्होंने ये भी कहा कि पंद्रह से बीस तक सम्मेलन हो जाएगा। कि माननीय मुख्यमंत्री महोदय के साथ चर्चा में मांगे स्वीकार की गई जिनमें पंद्रह सौ रुपया अतिरिक्त मानदेय की राशि एरियर जो है इसके साथ भुगतान की जाएगी। तो पहली बात तो एरियल जो है नहीं होता है, एरियर होता है। पहले तो ये लिखना सीख लिया जाए, एरियर होता है। मानदेय में सम्मानजनक बढ़ोतरी की जाए। अब ये कोई यहां पर मांग तो है नहीं, सम्मानजनक मानदेय कितना, क्या इनके साथ वार्ता हुई, फिर कौन सी आपकी मांग मान ली गई, मानदेय में सम्मानजनक बढ़ोतरी की जाएगी। तो सम्मानजनक तो अपने आप में कोई शब्द ही नहीं है, अपने आप में कोई अमाउंट ही नहीं है कितना सम्मानजनक सरकार दे देगी। दस हजार दे रही है उत्तर प्रदेश वालों के लिए तो वही सम्मानजनक था, उत्तर प्रदेश सरकार ने तो वो पंद्रह सौ ही बढ़ा करके छोड़ दिया, दस हजार तक नहीं दे पाए। तो यहां पर आप समझ रहे हैं, तो यहां पर तो दस हजार पहले से सरकार दे रही है, तो वो तो कहेगी सम्मानजनक तो हम पहले से दे रहे हैं। आप उत्तर प्रदेश जैसे राज्य को उठा करके देख लीजिएगा, वहां की सरकारें नहीं दे पा रही हैं, तब आप क्या करेंगे? तो वार्ता में आप देख रहे हैं सब ऐसे ही है, कार्यकर्ताओं को अनुभव और योग्यता के अनुसार पर्यवेक्षक के पद पर पदोन्नत किया जाए। तो ये तो आप जो है कोर्ट से लड़कर के भी करवा सकते हैं कि प्रमोशन इतने सालों से नहीं हुआ है तो कराया क्यों नहीं जा रहा। रिटायरमेंट पर 18 में सीएम हाउस में की गई घोषणा के अनुसार राशि दी जाएगी और छह दिन की हड़ताल अवधि की काटी गई राशि का भुगतान किया जाएगा। तो सभी बहनों, आज सुबह की खुशखबरी आपको दे रही हूं, आप सभी अधिक से अधिक सदस्यता अपने अपने ब्लॉक में करें। बताओ, सदस्यता करें यानी लोगों को जोड़ लो अपने मजदूर संघ वाले यूनियन में, और जिससे सूची प्रदेश कार्यालय भिजवाई जा सके और भोपाल में महापंचायत की तैयारी की जा सके। तो यहां पर आप देखिए, ये अपना सम्मेलन के लिए सब चर्चाएं हो रही, चुनाव आता है उसके पहले यूनियन अपने अपने जो है झंडे गाड़ने लग जाते हैं और ताकि इसी तरीके से सम्मेलन करवा लें और मुख्यमंत्री को या किसी बड़े नेता को वहां बुला लें और अपना भी थोड़ा नाम चमक जाए, भले ही आंगनबाड़ी बहनों का कुछ भला ना हो पाए। कल की बैठक में माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ भारतीय मजदूर संघ के अध्यक्ष श्री संजय सिंह और प्रदेश मंत्री श्री सांवले जी एवं भारतीय मजदूर संघ की प्रदेश कार्य समिति के साथ आंगनबाड़ी संघ की प्रदेश प्रभारी और मती वंदना राजौरिया आंगनबाड़ी संघ की प्रदेश महामंत्री जो है मती संगीता श्रीवास्तव, ये सभी जो है कार्य समिति उपस्थित रही। अब इस मैसेज को चाहे आप सही मानो चाहे आप गलत मानो, ऑल इंडिया तो गलत मान रहा है, क्योंकि इस मैसेज को किसने टाइप किया, किसने जारी किया, उसके बारे में नीचे कुछ दिया ही नहीं है। अब समझ लो ये संदेशों से खेती वाला भी काम हो सकता है, हो सकता है किसी ने गलत तरीके से ये प्रिंट कर दिया हो और मीडिया में या सोशल मीडिया में फैला दिया हो, ऐसा भी हो सकता है। तो यहां पर ये जो चीजें हैं मीटिंग को लेकर के, सम्मेलन को लेकर के, इसमें बहुत सारी राय बनी हुई है। अभी दैनिक भास्कर में देखो एक ये प्रकाशित कर दी गई, रेखा चौधरी बहन है शहडोल से, उन्होंने जानकारी भेजी। दैनिक भास्कर ने निकाला कि भोपाल में होगा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का जो है सम्मेलन, सीएम के मिले पदाधि सीएम से मिले पदाधिकारी होना चाहिए था, उन्होंने के लिख दिया। मानदेय बढ़ाने, पदोन्नति की नीति जो है बनाने की मांग वहां पर की गई है। तो अब इस तरह से मांगे की गई हैं, मिलना मांगे कर लेना कोई बड़ी बात नहीं है। जब बहनें पता है तीन दिन से हड़ताल पर चल रही हैं, तो उनकी हड़ताल को इस कदर खत्म करना साजिशों के चलते ये शोभा नहीं देता। अब ये कि ये फोटो भेजी गई, भारतीय मजदूर संघ के नेतृत्व में पदाधिकारी ने सीएम शिवराज सिंह चौहान से मुलाकात की। बताओ जो फोटो लगाई गई है इसमें एक भी क्या आपको महिला दिखाई देती है? आप कहेंगे बिल्कुल भी नहीं, सभी के सभी। तो फिर ये बैठक किसके साथ हुई, किसकी ये फोटो है? एक भी इसमें महिला नहीं है, आप यहां पर देख सकते हैं। और ये एक महिला है तो वो भी पता नहीं, बताओ इतने सारे लोगों में जो भी भारतीय मजदूर के हो या कोई अन्य तरह की किसी तरह की फोटो गलत चिपका दी गई हो, जो भी हो। अब आंगनबाड़ी बहनों का तो कहीं पर इसमें नामो निशान नजर ढंग से आ नहीं रहा है, तो बताओ महिलाओं की कितनी वहां पर सुनी जाएगी। फिलहाल के लिए इसमें यह कहा जा रहा है कि महासम्मेलन भोपाल में होने वाला है जिसमें ये चीजें होंगी। तो पदाधिकारी जब मुख्यमंत्री से मिले तो यहां पर उन्होंने बताया कि अपनी लंबित मांगों को लेकर मुख्यमंत्री से चर्चा हुई, सकारात्मक बातें हुई और मांगों पर सहमति जताई गई। अप्रैल में महासम्मेलन आयोजित करने को कहा गया है। तो अब देखो इसी तरीके से सुनकर के बहुत सारी बहनें सोचेंगी अब सब हो गया, घर चलते हैं और धरना खत्म कर देंगी। इन मुद्दों को लेकर के चर्चा हुई, मानदेय में वृद्धि हो और यह एरियर्स की राशि के साथ दिया जाए, रिटायरमेंट की राशि का आदेश दिया जाए और बाकी जो है सुपरवाइजर के पद पर अनुभव और योग्यता के आधार पर पदोन्नति की नीति बनाई जाए। इस तरह से आप देख सकते हैं ये चीजें यहां पर कही गई। अब इसी संबंध में जो आपने देखा, जो मीडिया, सोशल मीडिया, इस तरह से व्हाट्सएप पर तमाम मैसेज आ रहे हैं, जो आए सो आए, उनको आपने देखा। अब हम आपको दिखाते हैं संतोषी देवी बहन है, श्योपुर जिले से आती हैं और वहां से उन्होंने एक मैसेज ऑल इंडिया को फॉरवर्ड करके भेजा और इस मैसेज को आप समझ सकते हैं ये मैसेज रियल है और ये कमलेश शर्मा जी के द्वारा टाइप किया हुआ है, नीचे उन्होंने अपना नाम भी डाल करके भेजा। अब ऐसे में आपको बताना चाहेंगे उन्होंने क्या जिक्र किया है। इन्होंने इसमें जिक्र किया है और कहा कि मध्य प्रदेश में परियोजना अधिकारी, सुपरवाइजर और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, मिनी कार्यकर्ता संघ संयुक्त मोर्चा की एकता की जोरदार हड़ताल से सरकार हिल रही है। इसी तरह से सभी बहनें हड़ताल जारी रखें। सरकार हड़ताल को तोड़ने की साजिश कर रही है, कोई भी बहकावे में ना आए। जब तक संयुक्त मोर्चे की मांगों को सरकार नहीं मानेगी तब तक हमारी हड़ताल जारी रहेगी। मुख्यमंत्री जी अपने बीजेपी बीएमएस के लोगों को बुला करके झूठ बोल करके हड़ताल को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ध्यान रखना, बीएम बीएमएस जो है नाम का जो संगठन है वह सरकार का संगठन है, इसमें जो नेता है वह भी बीजेपी के सदस्य हैं। इनकी खबरों पर ध्यान नहीं देना। हमारी दो दिन की हड़ताल और हमारी संयुक्त मोर्चे की एकता से सरकार हिली है। उन्हें अब पता चल रहा है कि महिला बाल विकास का अमला कितना काम करता है। कभी भी हमारे काम का मूल्य नहीं समझा जाता है। हमेशा यही सुना है कि महिला बाल विकास विभाग के लोग कुछ जो है नहीं करते हैं, जबकि हम अपने विभाग के अलावा सारे विभागों का कार्य करते हैं। बहनों एकता बना करके हड़ताल पर रहें। आज अपनी परियोजना एवं सेक्टरों पर जितने आसपास के साथी आ सकते हैं उन्हें भी जो है यहां पर इकट्ठा करके और मीडिया को अपने संयुक्त मोर्चे की मांगों को बताएं। उनसे कहें आप कार्यकर्ता का समर्थन मत छापो, हमारी खुद की शासकीय कर्मचारी का दर्जा, न्यूनतम वेतन, 100% सुपरवाइजर के पद पर पदोन्नति, मिनी कार्यकर्ता को पूर्ण कार्यकर्ता बनाया जाए, सहायिका पदोन्नति और इसकी जगह जो है 10 साल की जगह 5 साल किया जाए, रिटायर होने या मृत्यु होने पर कार्यकर्ता को 5 लाख, मिनी को 3 लाख, सहायिका को 2 लाख, ये सब दिया जाए। छह सूत्री मांगों को लेकर के बहनें वहां पर लड़ रही हैं। हमारा तीनों संगठनों का संयुक्त मोर्चा बना है, यानी सीडीपीओ, सुपरवाइजर और आंगनबाड़ी, इन तीनों लोगों का संयुक्त रूप से धरना चल रहा है। तो एक संयुक्त मोर्चा बनाया गया, तीनों लोग इकट्ठा लड़ रहे हैं। इसीलिए तीनों संगठनों के लोग एक मंच पर तीनों की मांगों को लेकर के अनिश्चितकालीन हड़ताल पर हैं। इस सूचना को आगे बढ़ाएं और सभी ग्रुपों में भेजें। आपकी बहन कमलेश शर्मा, इस तरह से आप देख सकते हैं। तो यह सच्चाई है। जो धरने आपने देखे हैं, जो चल रहा है अनिश्चितकालीन हड़ताल, वो भारतीय मजदूर संघ का नहीं चल रहा है। तो मीटिंग का उद्देश्य क्या बना इनका? भाई ये तो डर रहे होंगे इस बात से कहीं ये बहनें जो संयुक्त मोर्चा की हैं, जिसमें सुपरवाइजर भी, सीडीपीओ भी, आंगनबाड़ी भी, सब शामिल है इकट्ठा, और तीनों एक साथ अपनी मांगों को लेकर के लड़ रहे हैं, उनके साथ कोई मीटिंग नहीं, कोई बात नहीं, और भारतीय मजदूर संघ के साथ में मीटिंग हो गई, चर्चाएं हो गई, सम्मेलन का सब हो गया। अरे मुख्यमंत्री जी बुलाएंगे अगर अगर वाकई में कुछ करने के लिए, तो उनको बुलाएंगे जो धरने पर इस समय हैं, जो तीनों के तीनों यूनियन संयुक्त मोर्चा बना करके बैठे हुए हैं, लेकिन उनको बुलाया तक नहीं गया, उनके साथ बैठक नहीं, और इस तरीके से ये चीजें हो रही हैं जिसको लेकर के तमाम बातें इस समय निकल करके एमपी में आ रही हैं। तो यहां पर आप सब बहनें जो मध्य प्रदेश की हैं, बहकावे में ना आए, झूठे आर्टिकलों पर ना जाएं कि सम्मेलन हो गया है, यानी सम्मेलन का आदेश हो गया है, मानदेय तब बढ़ जाएगा, फलाना ढिमका हो जाएगा। नहीं, अभी आपके यूनियन को, आपके धरने को तोड़ने की ये साजिशें हो रही हैं। अब इतना आसान नहीं है तोड़ना, क्योंकि आप सोचो तीन तीन यूनियन, तीन तीन जो बहनें इकट्ठा मिलकर के लड़ रही हैं। अब आंगनबाड़ी बहनें धरने पर जाती हैं तो सबसे ज्यादा डर उनको सुपरवाइजर सीडीपीओ का रहता है, चूंकि वो सब भी सा, साथ ही लड़ रहे हैं, सुपरवाइजर सीडीपीओ भी अब आंगनबाड़ी बहनों के साथ, तो ऐसे में तीनों के तीनों लोग लड़ रहे हैं। अब बताओ इन तीनों लोगों को लेकर के कोई सरकार ने बैठक नहीं कराई, इनके साथ वार्ता नहीं हुई, और फिर कैसे इनकी जो मांगे हैं, जिस जो लड़ रहे हैं तो वो रियल मानी जाए। जो लड़ भी नहीं रहा वो जाकर के मीटिंग करता है, धरना करता है और सब बताता है कि सब सही हो गया, ये वो करके सब हो रहा है। ऐसे ही धरने कर के दौरान बहनों हमारे धरनों को तोड़ा जाता है। और ऐसे ही कुछ जो सरकार के साथ मिलकर के काम करते हैं यूनियन, भले ही वो हमारे आंगनबाड़ी के हितैषी बने फिरते हो, और वो सब यही करते हैं। इसलिए आपने देखा ये भारतीय मजदूर संघ से जो भी धरने होते हैं उनमें कोई एक इंसान को लेकर के ये कभी प्रदर्शन नहीं करते, सबको बटोर लेते हैं। इनका कभी मांग पत्र देखो तो उसमें आंगनबाड़ी, आशा, रसोईया, संविदा कर्मी, फलाने ढिमाके, सबके सब लगभग आपको तीस तीस चालीस चालीस नाम मिल जाएंगे, विभागों के लोग मिल जाएंगे, किसी को छोड़ते ही नहीं है। सबको धरने में हिसाब से भीड़ के लिए भी बुलाते हैं और सब अपना कर लेते हैं, यही सब इनका चलता है। अरे भैया कब तक इन बेचारी गरीब बहनों को जो है यहां पर ऐसे ही करते रहेंगे कि कोई धरने पर है, कोई कर रहा है धरना, उसको करने दो, शायद उनका बहनों का कुछ भला हो जाए, लेकिन नहीं, धरना खत्म करवाना है, जल्दी से चलो मुख्यमंत्री जी से मुलाकात कर लो, सम्मेलन का नाटक करवा लो, बस हो गया सब कुछ। अरे मुख्यमंत्री जी को अगर वाकई में करना होता कुछ तो वो उनको बुला लेते, और मुख्यमंत्री जी ने तो बोला था अपने वहां प्रश्नकाल में जब उनसे पूछा गया था तो उन्होंने साफ कह दिया था मानदेय वृद्धि को लेकर के इस समय हमारा या सरकार का कोई विचार तक नहीं है इन दिनों, बहुत सारी चीजों पर उन्होंने बयान दिया है, तो वो तो सबको पता है। तो अब यहां पर ये सब क्या चल रहा? और अगर करते भी, अगर मन दोबारा भी मनाते तो मुख्यमंत्री जी को चाहिए, सरकार को चाहिए कि जो प्रदर्शनरत है तीनों लोग संयुक्त मोर्चा, संयुक्त मोर्चा को वार्ता के लिए बुलाया जाए, ना कि ऐसे लोग को जो उनके अगेंस्ट हैं चुपके से बुला लो और सब कुछ जो है एक गलत चीज जो है सोशल मीडिया में फैला दो कि धरना खत्म वगैरह वगैरह करके, और ऐसे बेचारों बहनों का पूरा का पूरा ये टाइम जाएगा। तो बहनों आप सब इस बारे में क्या कहना चाहेंगी कमेंट में आप जरूर बताना। इधर एक हमारे पास ये सरला सिंह बहन है हरदोई से, उन्होंने एक व्यक्ति का फोटो भेजा है, परिजनों को बिना बताए घर से ढाबा संचालक हैं ये, ये गायब हो गए हैं। और आपको बता दें ये कछोना हरदोई के हैं, कोतवाली कछोना है, ग्राम इनका तिरवा है, मजरा पतसेनी देहात निवासी उत्तम कुमार मौर्य, लखनऊ हरदोई मार्ग पर लीला रेस्टोरेंट ढाबा वगैरह का कार्य करता था, जो 16 मार्च को 10 बजे ढाबा से परिजनों को बिना बताए कहीं गायब हो गए हैं। तो इस तरह से अगर किसी को भाई मिलते हैं तो इनका ये नंबर नीचे दिया हुआ है, इनको यहां पर सूचित कर सकते हैं, ये इनका नंबर है। फिलहाल के लिए रिपोर्ट जो दी है वो पीडी गुप्ता नाम है, उन्होंने दी है। साथ ही साथ दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं रखते हैं। कुछ बहनें हैं, सुधा जैसे सिद्धार्थनगर से, माया जैसे कौशाम्बी से, रेखा जैसे मिर्जापुर से, उन्होंने अपने वहां से एक फोटो भेजी है। और आगे ले चलते हैं।
ये आप देख सकते हैं सुरेखा है अयोध्या से, इनके अलावा अनीता है रामपुर से, और ये मिथिलेश है मुरादाबाद से, उर्मिला है लखनऊ से, जहां पर ये बहनों को प्रमाण पत्र वगैरह सौंपे गए हैं। इनके अलावा आगे ले चलते हैं और भी कुछ आप सब बहनों को हम दिखाते हैं, जैसे कि ये किरण वर्मा है सीतापुर से, वहां पर भी बहनों को सब सम्मानित किया गया है। साथ ही ये सुनीता है बलरामपुर से, और ब्लॉक स्तरीय कृषक जागरूकता गोष्ठी आयोजित वहां पर कराई गई। ये सुनीता बहन बलरामपुर से, उन्होंने अपने वहां से एक आर्टिकल भेजा है। और बाकी देखो बलरामपुर में ये रोहित गुप्ता अतरौला है, उनके वहां पर ये रोहित गुप्ता अतरौला से आते हैं, बलरामपुर में पड़ता है, वहां पर उन्होंने भी आर्टिकल अपने वहां प्रिंट किया है। साथ ही साथ दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं रखते हैं, अगले वीडियो में आप सब भाई बहनों को फिर मिलते हैं। धन्यवाद।